हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं गाजर की बिल्कुल नई रेसिपी जो काफ़ी टेस्टी और बहुत हेल्दी है। एक बार आपने इसे बना लिया ना तो गारंटी है पूरी प्लेट चट कर जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पे हमने लिया है आधी कप बासमती चावल। यहाँ पे आप कोई भी चावल यूज कर सकते हैं। अब इसे हम एक घंटे के लिए भिगो के रख देते हैं साइड में। अब हम लेंगे 10 से 12 काजू, इसे भी हम 15 मिनट के लिए भिगो देते हैं। यहाँ पे हमने लिया है आधा केजी गाजर, जिसके छिलके को निकाल लिया है और अच्छे से धुल के इसे हमने बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है। मीडियम साइज़ का जो होता है ना कद्दूकस, बिल्कुल उसी से किया है। तो ये देखिए हमारे गाजर कद्दूकस हो गए हैं और एक घंटा भी हो गया है तो चावल हमारा अच्छे से फूल गया है। इसके पानी को हम निकाल के मिक्सर जार में डाल देते हैं। इसी के साथ इसमें हम काजू को भी ऐड कर देते हैं क्योंकि काजू भी फूल गया है। अब इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल दरदरा रखा है हमने, इसे बारीक नहीं किया है। अब इसे साइड में रखते हैं। फ्राई पैन में हम गाजर को सूखे ही डाल देते हैं, बिना ऑयल बिना घी के। इसे हम मीडियम फ्लेम पे एक मिनट तक ऐसे ही भून लेते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच चीनी। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं ताकि जो चीनी हमारी है अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी हमारी मेल्ट हो रही है। तो यहाँ पे चीनी मेल्ट हो गई है। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं क्रीम वाला दूध। तो आधा लीटर हमने दूध यूज किया है। दूध को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद जब इसमें उबाल आ जाए, फिर जो हमने दरदरा पेस्ट बनाया था चावल का और काजू का, उसे ऐड कर देते हैं और फिर से इसे हम एक बार चला लेते हैं। यहाँ पे फ्लेम को लो ही रखें, नहीं तो नीचे से पकड़ने लगता है। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। आप यहाँ पे कंडेंस मिल्क भी यूज कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से एकदम मावा जैसा टेस्ट आता है। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, जैसे कटा हुआ बादाम, थोड़ा सा गरी का बुरादा और मगज के बीज ऐड करेंगे। यहाँ पे जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको डालना है आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इसके बाद इसमें फ्लेवर देने के लिए इलायची पाउडर डालेंगे आधी चम्मच। अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस को बंद कर देते हैं। अब इसे हम सर्व करते हैं। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी हमारी बनके रेडी है। बिल्कुल नई है, एकदम अलग सी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। और अगर घर पे मेहमान आ गए हैं तो मीठे में आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, उनको भी ये बहुत पसंद आएगा। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.